आप देख रहे हैं अपना पसंदिदा यूटूब चैनल प्राइमरी के पंक आप सभी विद्यार्थियों को सूपरभात आज के इस स्पेशल वीडियो में हम लोग सीखेंगे पढ़ना और आज का सिर्शक होगा बिल्ली कैसे रहने आई मनुष्य के शंग बिल्ली कैसे रहने आई मनुष्य के शंग इस पाठ को आज हम पढ़ना सीखेंगे तो हो जाएए तैयार, देखिए, सुनिए और आप भी इस पार्ट को बोल कर पढ़ने का अभ्यास कीजिए और आनंद लीजिए बिल्ली अपने मौसेरे भाई शेर के शाथ जंगल में एक बड़े महल में रहती थी लेकिन वहाँ वहाँ खुश नहीं थी बहन, ओ, आई भीया, आई, आ गई मेरे खाने का वक्त हो गया और तुमने अभी पत्तल भी नहीं बिछाई बस अभी बिछाती हूँ भीया बिल्ली तुरंत केले का पत्ता ले आई और शेर के शामने बिछा दिया हम, आज सुबह मैंने भेडिया पकड़ा था न, वह परोसो अहा, मज़ा आ गया, पेट भर गया बहन, साफ कर लो सब हाँ भाईया लो, कुछ भी नहीं छोड़ा मेरे लिए, रोज यही होता है एक दिन शेर बिमार पड़ा और उसका हाल पूछने बहुत से जानवर आए बिल्ली ने जानवरों का स्वागत करने के लिए हर एक से बात की लेकिन ठीक तभी, बहन, नास्ता बना कर सबको दो, जाओ, जल्दी करो भाईया, घर में आग तो है ही नहीं तो जाओ, आदमियों की बस्ती से सुलगती लकडी ले आओ, भागो सो बिल्ली भागी, जाडियों और पत्थरों को फलांगती हुई, गाओं में पहुची वहाँ देखो, डरो नहीं, हम तुम्हें कुछ करेंगे नहीं कितनी मुलायम और रेशमी जिस काम से बिल्ली आई थी, उसे भूलकर बहुत देर तक बच्चों से लाड़ करवाती रही मुझे कभी किसी से इतना प्यार नहीं मिला था बिल्ली सोचने लगी अचानक जोर की गरजन से जंगल काप उठा गरजन, गरजन यह शेर की दहार थी हाई रे, मुझे सुलकती लकड़ी ले जानी थी, मैं भूल कैसे गई बिल्ली एक घर में घुशी, और एक सुलकती लकड़ी उठाकर जाडियों और पत्थरों को फलांगती हुई भागी अचानक फिर वही डरावनी गरजन हुई गरजन और कापती बिल्ली ने शेर को देखा जिसकी आँखें गुशेशे लाल होठी थी वह इतनी डर गई कि उसने जलती लकड़ी उसके पैरों के पास गिरा दी और कूती हुई वापस गाउ भागी देखो, बिल्ली वापस आ गई जरूर शेर ने उसे बूरी तरह डरा दिया है हाँ, हमारे पास रहो नन्नी मुन्नी वापस मत जाओ नहीं जाओगी न नहीं, कभी नहीं और इस तरह से बिल्ली मनुष्य के शंग रहने लगी तो इसी के साथ यह चित्रात्मक कहानी समाप्त होती है इसको परना है, समझना है और अच्छे से समझने के बाद इसको फिर से एक बार बूल कर जूर से परना है मिलेंगे अगले क्लास में और जानेंगे इस कहानी को अच्छे से इसका अर्थ क्या हुआ तब तक के लिए सुभविदा उप्टाइब तक के लिए से इसका अर्थ को अच्छे से इसका अर्थ